शुरुआत कर रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल में। हम वोकैब जो वन वर्ड सब्सटीट्यूट होता है वो शुरू कर रहे हैं। टॉप 100, 100 से भी ज़्यादा मैं आपको वोकैब बताऊंगा। तो पहला वोकैब है इंट्रोस्पेक्शन। इंट्रोस्पेक्शन का मतलब क्या होता है? जब आप अपना खुद का आइडिया को एग्जामिन करते हैं उसको हम कहते हैं इंट्रोस्पेक्शन। फिर दूसरा शब्द है रेट्रोस्पेक्शन। आपके स्किप उसका उसका मतलब होता है जब आप किसी और का थॉट या आइडिया को एग्जामिन करते हैं उसको कहते हैं हम रेट्रोस्पेक्शन। ठीक है। तीसरा जो शब्द है आप देख सकते हो वो बायोग्राफी। जब कोई इंसान आपका हिस्ट्री, जब आप एसएससी क्रैक कर लोगे मान लो, तो लिखता है, कोई और लिखता है तो उसको कहते हैं बायोग्राफी। और चौथा जो वर्ड है ऑटोबायोग्राफी। ऑटोबायोग्राफी का अर्थ होता है जब आप अपना हिस्ट्री अपने बारे में खुद लिखते हो तो उसको बोलते हैं ऑटोबायोग्राफी। पांचवा जो वर्ड वर्ड है एनसी डॉट, उसका मतलब होता है एक छोटा सा एम्यूजिंग स्टोरी। आप सोचो आप जब बच, बच बचपन में थे, छोटे थे, तो आपको माँ, आपके पिताजी एक स्टोरी सुनाया सुनाया करते थे, उन कहानियों को बोला जाता है एनसी डॉट। छठा वर्ड है फेबल। फेबल का मतलब होता है स्टोरी विथ मॉरलिटी, जहाँ पे हम मॉरल वैल्यूज़ के बारे में बात करते हैं उन कहानियों को बोला जाता है फेबल। ठीक है। और सेवेंथ वर्ड जो है वो है एल्गीगोरी। एल्गीगोरी का मतलब होता है जो स्टोरी रियल इवेंट पे लिखा गया हो। मान लो जैसे कि छब्बीस ग्यारह का जो अटैक हुआ था उसके ऊपर एक कहानी लिखा जाता है तो उन कहानियों को बोला जाएगा एलिगोरी। ठीक है। आठवां वर्ड है ले, ले, लेसिसेंटियस। उसका मतलब होता है एक इंसान जिसका मॉरल वैल्यू नहीं है, उन लोगों को कहा जाता है लेंसिटीनस। ठीक है। ये रहे आठ वर्ड। और मेरे चैनल वो सोच रहे कि भाई आपसे भी तो बढ़िया बढ़िया you teacher हैं यूट्यूब पे पढ़ाने के लिए। हाँ है, लेकिन मैं इसलिए करा रहा हूँ ये पंद्रह वोकेबुलरी वर्ड बताने में वो एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो घंटा का वीडियो बना देते हैं। ठीक है, जो आपका और मेरा प्रीसियस समय लॉस्ट होता है, इसलिए मैं इस फील्ड में नामा हूँ। मेरे पास जो नॉलेज है मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। ठीक है। नाइन्थ वर्ड है आप देखो लायर। लायर का मतलब होता है जहाँ पे जंगली जानवर को रखा जाता है उस प्लेस को बोलते हैं लायर, एल ए I R. दसवां वर्ड है पेन। पेन का मतलब जहाँ पे कैटल्स, कैटल्स का मतलब क्या है, जो आपके घर में जो जैसे काव उनको रखा जाता है उस प्लेस को बोलते हैं पेन। इलेवेंथ वर्ड है एल्गी। एल्गी का मतलब होता है एक मॉन मॉर्नफुल सॉन्ग, मतलब जब कोई मर जाता है या कोई दुखी है उस समय जो सॉन्ग प्ले कर किया जाता है उसको बोला जाता है एल्गी। ठीक है। थर्टींथ वर्ड जो है हमारे पास वो है डॉगी, डॉग जी, उसका मतलब होता है एक चालाक इंसान। ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंजी। फ्रेंजी का मतलब होता है एक पागल इंसान। ठीक है। और नेक्स्ट वर्ड है इप्स, इप्स फ्ली, इसका मतलब होता है होता है एक रिलीजियस लेटर, जो लेटर मान लो एक चर्च का पास्टर ने लिखा है या एक पंडित लिखा है, उन उन शब्द को कहा जाता है एप्सली। तो देखो ये कुछ वर्ड्स थे, शॉर्ट वीडियो था, आप इन वर्ड्स को पढ़ो, अपने नोट्स में बना के लिखो। मेन होता है नोट्स बनाओ और इसको रिवीजन करो। ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में अगर मुझे लगा कि रिस्पॉन्स अच्छा मिला तो मैं नेक्स्ट वीडियो में और पंद्रह शब्द बताऊंगा और इसी करते करते आपका भी प्रैक्टिस होते रहेगा, मेरा भी प्रैक्टिस रहेगा। Thank you for watching Only Buddy Study. Hope आप भी एसएससी क्रैक करोगे और मैं भी एसएससी।